नमस्कार दोस्तों, Reeducation IAS academy में आप सभी का स्वागत है। वे दोस्त जो आज हमसे नए जुड़े हैं उनको मैं बताना चाहूँगा कि इस चैनल पर प्रारंभिक परीक्षा और मेंस परीक्षा दोनों को ध्यान में रखते हुए पॉलिटी को, संविधान एवं राज्य व्यवस्था को पूरी तरीके से खत्म कर दिया गया है, ठीक है, पढ़ा के ख़त्म कर दिया गया है, जिसमें आपके प्री में अच्छे मार्क्स मिलेंगे ही, आप उस लेक्चर को देखकर मेंस में अच्छे से आंसर राइटिंग भी कर सकते हैं। इसका पीडीएफ नोट्स भी आपको प्रोवाइड करा दिया गया है। तो जो लोग अभी तक इस वीडियो को नहीं देखे हैं वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर सभी वीडियो को देख सकते हैं। आपके 25 से 26 घंटे में आपका पूरा हो जाएगा, ठीक है। 50 से 55 लेक्चर में ये पूरी पॉलिटी ख़त्म की गई है। आधे आधे घंटे के वीडियो है, तो मान चलिए आपके 25 घंटे अगर आप देखेंगे तो आपका ये पूरी पॉलिटी ख़त्म हो जाएगी और आप एक अच्छा उत्तर लिखने के काबिल हो जाएंगे, ठीक है। इसी के साथ साथ मैं ये बताना चाहूँगा कि हमारे चैनल पर इकोनॉमी की कक्षाएं शुरू कर दी गई हैं और आज से आप सबको ज्योग्राफी की भी कक्षाएं मिलनी शुरू हो जाएंगी। तो आज हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो कक्षा छः की जो NCERT है ज्योग्राफी की, उसके पहले पार्ट की समरी देखेंगे, ठीक है। हम लोग ज्योग्राफी NCERT से शुरू करेंगे, बाद में जो चीज़ें एक्स्ट्रा है उसको भी बीच बीच में नए वीडियो के माध्यम से हम लोग देखते जाएंगे, जिससे पूरी ज्योग्राफी हमारी कवर हो जाए। तो आप सबसे निवेदन है कि कक्षा को पूरा देखिएगा और जो भी आपको लगे, अच्छा लगे ख़राब लगे, आप लाइक करिए, डिसलाइक करिएगा और कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं कि हमारा पहला अध्याय है सौर मंडल में पृथ्वी, ठीक है, सौर मंडल में पृथ्वी। तो सौर मंडल को जानने से पहले हम कुछ शब्दावलियों को देख लेते हैं जो कि हमारे इस पहले अध्याय में दिए गए हैं, ठीक है। पहली हमारी शब्दावली यह है कि पूर्णिमा कैसे कहते हैं, ठीक है, पूर्णिमा। तो पूर्णिमा की बात आती है, ये चंद्रमा से संबंधित शब्द है। तो जिस रात को चंद्रमा पूर्ण रूप से चमकता हुआ दिखाई देता है, एकदम सफ़ेद चमकता हुआ दिखाई देता है, उस दिन क्या उनसी रात होती है, पूर्णिमा। और इसके ठीक पंद्रह दिन बाद ये चंद्रमा दिखाई ही नहीं देता, तो उस रात को क्या कहते हैं, अमावस्या। उस रात को क्या कह देते हैं, अमावस्या। इस रात को क्या हो जाता है कि हमारा जो चंद्रमा होता है ये हमारे आकाश में दिखाई ही नहीं पड़ता। ये हमारे आकाश में क्या करता है, दिखाई नहीं पड़ता, एकदम काला हो जाता है, दिखाई नहीं पड़ता। और एक रात इसके ठीक पंद्रह दिन पहले क्या होता है, पूर्णिमा होती है, जिसमें ये एकदम दूध की तरह चमकता हुआ दिखाई देता है। इन दोनों के बीच में दूरी समय कितना होता है, पंद्रह दिन, ठीक है। ये हमारा हो गया पूर्णिमा और अमावस्या की बात। यदि हमें आकाश को देखना है, आकाश के बारे में हमें जानकारी प्राप्त करनी है, तो हम पूर्णिमा को चुनेंगे कि अमावस्या को?
तो सब लोग यही बताएंगे अमावस्या, क्योंकि रात में चंद्रमा नहीं होगा तो पूरा आकाश हमें साफ साफ दिखाई पड़ेगा। तो ये बात हो गई आपकी पूर्णिमा और अमावस्या की, ठीक है। दूसरा जो इसमें शब्दावली है वो खगोलीय पिंड। खगोलीय पिंड किसे कहते हैं? ठीक है, खगोलीय पिंड किसे कहते हैं? तो खगोलीय पिंड के बारे में है कि सूर्य, चंद्रमा तथा वे सभी वस्तुएं जो रात के समय आसमान में चमकती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? खगोलीय पिंड कहा जाता है। कहने का मतलब ये हो गया सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, उपग्रह, तारे, उल्का पिंड, क्षुद्र ग्रह, सब के सब क्या हैं? खगोलीय पिंड है। ठीक, तो उसी में एक खगोलीय पिंड है आपका तारा। तारे क्या होते हैं? ठीक है, तारे ये गैसों के बने होते हैं। ठीक है, तारे क्या होते हैं? गैसों के बने होते हैं। इनका आकार बहुत बड़ा होता है, ठीक है, और गर्म होते हैं। इनके पास अपनी ऊष्मा और प्रकाश होता है। तो तारे के विषय में ये कहेंगे, वे खगोलीय पिंड जिनका आकार बहुत बड़ा हो, वे खगोलीय पिंड जिनका आकार बहुत बड़ा हो और ये गैसों के बने हों, ठीक है, ये गैसों के बने हों, साथ साथ इनके पास अपनी प्रकाश और अपनी ऊर्जा हो जिसे ये बहुत भारी मात्रा में उत्सर्जित करते हों, तो इसे क्या कहेंगे हम? तारा कहेंगे। अब इसी डिफिनेशन पे हम अपने सूर्य को ला के रखते हैं। सूर्य क्या है? बहुत बड़ा है, इसके पास भी क्या है? अपना प्रकाश है, अपनी ऊर्जा है, ठीक है, और यह इस प्रकाश और ऊर्जा को बहुत भारी मात्रा में उत्सर्जित भी करता रहता है। तो सूर्य क्या हो गया हमारा? एक तारा हो गया, ठीक है। सूर्य भी हमारा क्या है? एक तारा हो गया। इसी के साथ एक बात और आती है कि नक्षत्र मंडल क्या होते हैं, ठीक है, नक्षत्र मंडल क्या होता है जिसे हम अगले पेज में देखेंगे। तो नक्षत्र मंडल के बारे में बात यह आती है कि ये तारों का समूह होता है। नक्षत्र मंडल क्या होता है? तारों का समूह होता है जो कि अलग-अलग आकृतियों में दिखाई पड़ते हैं। और इन सभी नक्षत्र मंडलों में सबसे ज़्यादा चर्चित जो नक्षत्र मंडल है वो अरसा मेजर या बिग बियर है। क्यों? क्योंकि इसी का एक भाग है स्मॉल बियर, इसी का एक भाग है अरसा मेजर का स्मॉल बियर, जिसे सप्तऋषि तारे कहते हैं। और इसी तारे को संकेतक मानकर प्राचीन काल में रात्रि के समय दिशा का निर्धारण होता था। ये कैसे होता था? इस सप्तऋषि तारे को संकेतक माना जाता था। इस चित्र के माध्यम से हम थोड़ा समझते हैं कैसे। ये एक लड़की है जो रात के समय दिशा का निर्धारण करना चाहती है सप्तऋषि तारों के आधार पर। तो ये क्या कर रही है? तो इस समय वो सबसे पहले आकाश में सप्तऋषि तारों को उसने खोजा। ठीक है, कहाँ पे है सप्तऋषि तारों को खोजना थोड़ा आसान है क्योंकि सात तारे ज़्यादा मात्रा तो तेजी से चमकते हुए सात तारे होते हैं। ठीक है, और ये सातों तारे एक साथ होते हैं। और जब इन्हीं में से दो तारे को संकेतक माना जाता है और इसी के ठीक सीधे देखा जाता है तो एक तीसरा तारा तेजी से चमकता हुआ दिखाई पड़ता है। ये तारा क्या होता है? ध्रुव तारा होता है। अब यदि ये तारा उस लड़की के बाएं हाथ पे है तो ये पूरब दिशा में जा रही है, तो ये पूरब दिशा में जा रही है। और यदि ये ध्रुव तारा इसके दाएं हाथ पे है तो ये किधर जा रही है? पश्चिम दिशा में जा रही है। ठीक है, यदि ध्रुव तारा किसी भी व्यक्ति के बाएं हाथ पे है तो पूरब दिशा में जा रहा है, यदि उसके दाएं हाथ पे है तो पश्चिम दिशा में जा रहा है। इसी के आधार पर रात्रि में दिशा का निर्धारण होता था जब तक कंपास का आविष्कार नहीं हुआ था। इसलिए सप्तऋषि तारे बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, अगली बात आती है, तारे की बात हो गई, अब ग्रह क्या होते हैं। ठीक है, ग्रह क्या होते हैं? ठीक, तो ग्रह वे होते हैं जिनके पास अपनी प्रकाश, अपनी ऊर्जा नहीं होती। ठीक है, ग्रह क्या होते हैं? ग्रहों के पास अपनी प्रकाश और अपनी ऊर्जा नहीं होती है। ये सूर्य का जो प्रकाश होता है या तारों का जो प्रकाश होता है उसी से ऊर्जा या प्रकाश ग्रहण करते हैं। तारों के प्रकाश से ये प्रकाश या ऊर्जा ग्रहण करते हैं, उसी से ये चमकते हैं। ठीक, और इनके ग्रह क्यों कहा गया? क्योंकि ग्रह जो है अंग्रेजी का, अंग्रेजी में ग्रह को planet कहते हैं। planet जो आया प्लेंटाई शब्द से आया है, इसका अर्थ होता है परिभर, परिक्रमा करने वाला, परिभ्रमण करने वाला। ठीक है, तो ग्रह क्या होते हैं? ये हमेशा घूमते रहते हैं। यदि हम अपने सौरमंडल की बात करें, अपने सौरमंडल की बात करें तो ये सभी ग्रह क्या सूर्य के चारों तरफ घूम रहे हैं। वैसे और भी सौरमंडल होंगे जिनमें किसी न किसी सूर्य के चारों तरफ ग्रह घूम रहे होंगे, जिनके बारे में भी हमें जानकारी ही नहीं है। तो ग्रह क्या होते हैं? ये सूर्य तारों के चारों तरफ ये घूमते रहते हैं, सूर्य के चारों तरफ ये घूमते रहते हैं। और उपग्रह क्या होते हैं? ठीक है, लगे हाँ तो उपग्रह को देख लेते हैं। उपग्रह के पास भी अपना प्रकाश नहीं होता, तो इसको उपग्रह क्यों कह दिए? क्योंकि ये सूर्य के चारों तरफ ना घूम के ये ग्रह के चारों तरफ घूमता है, इसलिए इसे क्या कह दिया गया? उपग्रह कह दिया जाता है। चंद्रमा क्या है? एक उपग्रह है। चंद्रमा क्या है? एक उपग्रह है। ठीक है, अब तक हमने खग पूर्णिमा, अमावस्या, खगोलीय पिंड, तारा, नक्षत्र मंडल, ग्रह, उपग्रह क्या होते हैं सबके बारे में देखा। अब जब इतना हम लोगों ने देख ही लिया तो हम थोड़ी देख लेते हैं कि सौरमंडल किसे कहते हैं, ठीक है। अब हम आते हैं अपने सौरमंडल पे। ये एक इमेज है जिसे थोड़ी देर बाद देखेंगे, लेकिन इसके पहले देखते हैं सौरमंडल। सौरमंडल की जब बात आती है तो सूर्य, सूर्य आठ ग्रह, उपग्रह तथा अन्य खगोलीय पिंड, कहने का मतलब ये हो गया सूर्य हो गया हमारा, आठ ग्रह हो गए, उपग्रह हो गए, कुछ अन्य खगोलीय पिंड हो गए जिसे छुद्र ग्रह या उल्का पिंड कहते हैं, मिलकर क्या करते हैं, सौर मंडल का निर्माण करते हैं, जिसका मुखिया कौन है, सूर्य है। क्यों? क्योंकि इन सभी आठों ग्रहों को, उपग्रहों को और अन्य खगोलीय पिंडों को ऊर्जा जो मिलती है वो सूर्य से मिलती है। दूसरी बात क्या है, सूर्य जो है इन सभी ग्रहों उपग्रहों के केंद्र में स्थित है और पूरे सौरमंडल का जो द्रव्यमान है उसका 99.9% जो द्रव्यमान है ये सूर्य में निहित है। अब ये सोचो कि जिसके पास 99.99% द्रव्यमान हो, जिसके पास अपनी प्रकाश और ऊर्जा हो और जो पूरे सौरमंडल के केंद्र में बैठा हो, तो मुखिया नहीं होगा तो क्या होगा? तो ये सूर्य क्या है, मुखिया है। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। सूर्य हमारे सौरमंडल का क्या है, मुखिया है। तो ग्रह क्या कर रहे हैं, इसकी परिक्रमा कर रहे हैं। ग्रह क्या कर रहे हैं, इसकी परिक्रमा कर रहे हैं। सबसे पहला ग्रह कौन सा है, बुध का है। सबसे पहला ग्रह कौन है, बुध। सबसे नजदीक, सूर्य के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है, बुध है। ये अट्ठासी दिन में क्या करता है, सूर्य की परिक्रमा पूरी कर लेता है। ये अट्ठासी दिन में क्या करता है, सूर्य की पूरी परिक्रमा पूरी कर लेता है। अब बुध के बाद जो दूसरा ग्रह आता है वो उसको कौन सा है, वो है शुक्र। ठीक है, बुध के बाद दूसरा ग्रह जो है हमारा वो शुक्र है। शुक्र भी दीर्घवृत्ताकार कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करता है। ठीक, और इसे पृथ्वी की जुड़वा ग्रह या भगिनी ग्रह कहा जाता है। ठीक है, इसे पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कहा जाता है। फिर उसके बाद बारी आती है किसकी, पृथ्वी की। ठीक है, फिर इसके बाद बारी आती है पृथ्वी की। पृथ्वी भी क्या करे, दीर्घवृत्ताकार कक्षा में सूर्य की परिक्रमा कर रही है। ठीक है, इसको समझने के लिए हम एक चित्र देखते हैं। ठीक है, वो चित्र देखते हैं, पहले पेज पे है, ये वाला पेज नहीं, हाँ, इस पे अगर हम देखें इस चित्र, ठीक है, यहाँ यदि हम ध्यान से देखें तो सूर्य क्या है, पूरे सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। हमारा जो सौरमंडल उसके केंद्र में क्या है, शुक्र, सूर्य स्थित है। उसके सबसे नजदीक का तारा यहाँ हमें कौन सा दिख रहा है, बुध दिख रहा है, जो उसके सबसे नजदीक है। उसके बाद का जो तारा है, अरे उस ग्रह है, सॉरी ग्रह, तो सूर्य के सबसे नजदीक का जो ग्रह है वो कौन सा है, बुध है, जो कि अट्ठासी दिन में क्या करता है, जो कि अट्ठासी दिन में, एक मिनट, जो कि अट्ठासी दिन में सूर्य की परिक्रमा पूरी कर लेता है। बुध के बाद दूसरा जो ग्रह है जो सूर्य के सबसे नज़दीक है वो हमारा क्या है? शुक्र है। ठीक है, इसे पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है। इसके बाद सूर्य से तीसरे नंबर पे आती है हमारी पृथ्वी। ठीक है, ये भी दीर्घवृत्ताकार कक्षा में सूर्य की परिक्रमा कर रही है। और इसके बाद जो बारी आती है वो आती है मंगल की। ठीक है, इसके बाद कौन सा ग्रह आया? मंगल। ये सूर्य से चौथे स्थान पे है। फिर बृहस्पति की बारी आती है। ठीक है, फिर आगे अगली बारी बृहस्पति की, फिर शनि की, फिर अरुण यूरेनस की, और लास्ट में बारी आती है नेपच्यून। ये सब के सब ग्रह, ये सब के सब ग्रह सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, वो भी दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में। ठीक है, 2006 से पहले प्लूटो भी एक ग्रह था, लेकिन 2006 में इसे ग्रह की श्रेणी से हटा के बौने ग्रह में डाल दिया गया। तो इस समय कितने ग्रह हैं? कुल आठ ग्रह हैं। ठीक है, आठ ग्रह हैं, जिनमें से अगर हम देखें तो बुध, बुध एक ऐसा ग्रह है और शुक्र एक ऐसा ग्रह जिसके पास उपग्रह नहीं है। पृथ्वी के पास एक उपग्रह जिसका नाम चंद्रमा है। चंद्रमा के बारे में भी हम लोग थोड़ा पढ़ेंगे। उसके बाद सबसे ज़्यादा जो उपग्रह है वो बृहस्पति के पास है, फिर उसके बाद शनि का नंबर आता है, फिर अरुण का, फिर वरुण का नंबर आता है। ठीक है, तो और एक चीज़ यहीं बैठे बैठे देख लेते हैं कि ये सभी ग्रह एंटी क्लॉकवाइज, मतलब पश्चिम से पूरब दिशा में, पश्चिम से पूरब दिशा में सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं। सबके सब ग्रह एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं। लेकिन ग्रह परिक्रमा ही नहीं करते हैं। ग्रह क्या करते हैं? ये घूर्णन भी करते हैं, मतलब अपने अक्ष पे घूमते हैं। परिक्रमण के साथ साथ क्या करते हैं? घूर्णन भी करते हैं, मतलब अपने अक्ष पे घूमते हैं। तो क्या सभी ग्रह भी पश्चिम से पूरब की तरफ ही घूर्णन करते हैं, मतलब पश्चिम से पूरब एंटी क्लॉकवाइज घूर्णन करते हैं? नहीं, दो ग्रह ऐसे हैं जो क्लॉकवाइज घूर्णन करते हैं। एक आपका हो जाता है शुक्र, एक हो जाता है शुक्र, दूसरा हो जाता है यूरेनस। ये दो ग्रह ऐसे हैं जिसको याद करना चाहो तो ऐसे कर लो, यू और वी, यू वी, यूरेनस और वीनस। ये जो दो ग्रह है वो अपने अक्ष पे उनका जो घूर्णन होता है वो क्लॉकवाइज होता है। ठीक है, क्लॉकवाइज होने से ये हो जाता है, यहाँ पे सूर्य जो होता है वो पश्चिम में उगता है और पूर्व में डूबता है। बाकी सभी एंटी क्लॉकवाइज घूर्णन भी करते हैं। तो यहाँ पे बाकी जो इतनी जितने ग्रह हैं वहाँ सूर्य पूर्व में उगता है और पश्चिम में जाके डूब जाता है। तो ये सब चीज़ें हो गई हमारे सौरमंडल के बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें, ठीक है। आगे हम देखते हैं चंद्रमा। चंद्रमा क्या है, ठीक है। चंद्रमा जो है हमारी पृथ्वी की जो हमारी जो पूरी पृथ्वी है उसका जो पूरा व्यास है उसका एक बटा चार, ठीक है। चंद्रमा जो है वो हमारी पूरी पृथ्वी का एक बटा चार है, पूरी पृथ्वी का जो व्यास है उसका एक बटा चार चंद्रमा का व्यास है। और यह जो इसकी जो दूरी है, चंद्रमा की जो दूरी है हमारी पृथ्वी से, वो तीन लाख चौरासी हजार चार सौ किलोमीटर। और हमें पता है कि प्रकाश की चाल भी तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होता है। प्रकाश की चाल कितना होता है? तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड। इसकी दूरी कितनी है? तीन लाख चौरासी हजार चार सौ। कहने के मतलब लगभग एक सेकंड में, लगभग एक सेकंड, एक सेकंड से थोड़ा सा ज़्यादा, वन पॉइंट टू सेकंड इसके आसपास ही क्या करता है, जो रोशनी सूर्य से चंद्रमा तक आती है वो चंद्रमा से रिफ्लेक्ट होके पृथ्वी तक आने में, चंद्रमा से रिफ्लेक्ट होके पृथ्वी पर आने पे 1.2 सेकंड से ज़्यादा समय नहीं लेती। लेकिन यहीं अगर हम बात करें कि जो प्रकाश सूर्य से आ रहा है, सीधे जो प्रकाश सूर्य से पृथ्वी तक आ रहा है उसे कितना समय लगता है, उससे लगता है आठ मिनट सोलह सेकंड के आसपास लगता है। क्यों? क्योंकि सूर्य और पृथ्वी के बीच की जो दूरी है वो है पंद्रह करोड़ किलोमीटर, ठीक है। तो इतनी दूरी तय करने में कितना समय लग जाता है? आठ मिनट सोलह सेकंड। ये दो क्वेश्चन भी आप याद रखिएगा। चंद्रमा से पृथ्वी तक प्रकाश आने में कितना समय? 1.2 सेकंड के आसपास। और सूर्य से पृथ्वी तक आने में 8.16 मिनट, मतलब आठ मिनट सोलह सेकंड के आसपास। अब जब चंद्रमा की बात हो रही है तो सब ये भी बात कर लेते हैं कि चंद्रमा पर सबसे पहले कदम किसने रखा, तो थे हमारे नील आर्मस्ट्रांग, ठीक है। नील आर्मस्ट्रांग पहले व्यक्ति थे जिन्होंने 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को चंद्रमा पर कदम रखा, ठीक है, नील आर्मस्ट्रांग, ठीक है। ये भी चलो ये बातें हो गई, इसको सीख लिए। अब बारी आती है चंद्रमा के बाद कि क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं, ठीक है, क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं। तो उसको देखने के पहले थोड़ी बातें और देख लेते हैं कि चंद्रमा जो है वो 27 दिन में अपना जो एक मिनट, चंद्रमा 27 दिन में क्या करता है, पृथ्वी का एक चक्कर लगाता है, ठीक है। चंद्रमा 27 दिनों में लगभग पृथ्वी का एक चक्कर लगाता है, लगभग इतने दिनों में अपना घूर्णन भी पूरा कर लेता है। तो हमेशा क्या करते हैं हम, चंद्रमा का केवल एक ही भाग देख पाते हैं, ठीक है। चंद्रमा का एक ही भाग हम देख पाते हैं, क्योंकि जितने दिन में ये हमारी पृथ्वी का चक्कर लगाता है उतने दिन में ये घूर्णन भी पूरा कर लेता है। तो हमेशा इसका हमें एक ही भाग दिखाई पड़ता है, दूसरा भाग दिखाई नहीं पड़ता। दूसरे, चंद्रमा पर ना तो हवा है ना तो पानी है, ठीक है। चंद्रमा ना तो हवा है ना तो पानी, तो इसलिए यहाँ पे जीवन जीने लायक नहीं, ठीक है। अब बात आती है क्षुद्र ग्रह की। क्षुद्र ग्रह किसे कहते हैं? भाई एक ग्रह था, एक उपग्रह था, एक बौना ग्रह था, ठीक है। अब ये क्षुद्र ग्रह क्या चीज़ है? तो क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं, ये हमने देखा, अभी चित्र के माध्यम से भी देखेंगे कि मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच में बड़े-बड़े चट्टानी पिंड पाए जाते हैं जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं उन्हीं के बीच में। तो ये कहाँ से आए, तो इसके बारे में कहा जाता है ये ग्रहों में विस्फोट के कारण जो टूटे हुए टुकड़े हैं वही क्षुद्र ग्रह के रूप में मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच में एक पेटी के रूप में विद्यमान है, ठीक है। और ये भी माना जाता है ये ज़्यादातर टुकड़े किसके हैं, मंगल ग्रह के हैं, हैं। अब ये बात हो गई क्षुद्र ग्रह की। अब उल्का पिंड क्या होते हैं? उल्का पिंड भी क्या होते हैं, ये भी पत्थर के टुकड़े होते हैं छोटे छोटे, जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं। लेकिन कभी कभी ये परिक्रमा करते करते पृथ्वी की तरफ आने लगते हैं और पृथ्वी के वायुमंडल में जब आते हैं तो रगड़ के ये जल जाते हैं और जलने के बाद ये समाप्त हो जाते हैं। लेकिन जब कभी-कभी ये समाप्त नहीं होते, ठीक है, कभी-कभी ये समाप्त नहीं होते तो ये पृथ्वी पर गिर जाते हैं, जिससे बड़े-बड़े गड्ढे बन जाते हैं, ठीक है। लोनार नामक झील बन जाती है, तो ये गड्ढे बना जाते हैं, झील वहाँ बन जाती है, ठीक है। ये बात हो गई हमारी उल्का पिंड की। तो इतनी बातें हो गई। अब यहीं पे लगे हाथ जो चित्र हमने कहा था कि बाद में देखेंगे उसको भी एक बार हम देख लेते हैं। तो ये जो चित्र है ये हमारे सौर मंडल का एक चित्र है। इसको अगर हम देखें तो सूर्य क्या है, इसके कोर में स्थित है, मध्य में स्थित है। उसके सबसे नज़दीक ग्रह आप देख रहे हैं मरकरी है, जिससे अट्ठावन मिलियन किलोमीटर दूर पे है। मरकरी बुध क्या है, अट्ठावन मिलियन किलोमीटर दूरी पे है। शुक्र क्या है, एक सौ आठ मिलियन किलोमीटर दूरी पे है। पृथ्वी एक सौ पचास मिलियन किलोमीटर की दूरी पे है सूर्य से। और मंगल क्या है, दो सौ अट्ठाईस किलोमी-, मिलियन किलोमीटर दूरी पे है। अब यहाँ पे एक प्रश्न पूछा जाता है कि पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, ठीक है। पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, तो वो कौन सा है, आपका शुक्र है। क्योंकि एक सौ आठ, एक सौ पचास से एक सौ आठ घटाएंगे तो लगभग आएगा, लगभग क्या एक्यूरेट आएगा, बयालीस किलोमीटर बयालीस मिलियन किलोमीटर, ठीक है, ये आएगा। लेकिन यहीं जब हम मंगल से पृथ्वी को घटाएंगे तो ये आ जाएगा 228 से 150 घटेगा 50 ये 50 दो सत्तर अठहत्तर, अठहत्तर मिलियन किलोमीटर, ठीक है, मिलियन किलोमीटर। तो पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा हो गया? शुक्र ग्रह हो गया, ठीक है, ये ज़्यादा दूर है। और क्षुद्र ग्रह की जिसकी बात कर रहे हैं तो वो आप देखेंगे बृहस्पति और मंगल के बीच में क्या है, एक पट्टी के रूप में विद्यमान है, ठीक, ये बातें हो गई। तो सबसे नज़दीक बुध, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, उसके बाद कौन सा ग्रह है, फिर बृहस्पति, ठीक है, फिर उसके बाद शनि, फिर यूरेनस, फिर नेपच्यून। ये सब के सब दीर्घवृत्ताकार कक्षा में परिक्रमा कर रहे हैं। इनमें से सूर्य के बहुत नज़दीक ग्रह जो हैं चार, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये चारों के चारों कौन से हैं? ये चारों के चारों चट्टानी ग्रह हैं, ये चारों के चारों चट्टानी ग्रह हैं, ठीक है। इन्हें आंतरिक ग्रह भी कहते हैं, इनको आंतरिक ग्रह भी कहते हैं, ठीक है। इसी प्रकार, इसी प्रकार बृहस्पति शनि, ठीक है, बृहस्पति शनि, बृहस्पति हो गया, शनि हो गया, और यूरेनस और नेपच्यून, ये क्या हैं? ये गैस और तरल पदार्थ के रूप में पाए जाते हैं। इनको बाह्य ग्रह भी कहा जाता है। आगे के चार को आंतरिक ग्रह, बाद वाले को बाह्य ग्रह कहा जाता है, ठीक है। ये भी चीज़ें हमने देख ली। और इसी के साथ लगभग ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। और इसमें एक चीज़ और देख लेते हैं कि इनमें से बुध और शुक्र के पास अपना कोई उपग्रह नहीं है। बुध और शुक्र के पास क्या है? उपग्रह नहीं है। पृथ्वी के पास एक है, मंगल के पास दो है। और सबसे ज़्यादा अगर उपग्रह की बात आती है तो बृहस्पति के पास है सबसे ज़्यादा उपग्रह जो है वो बृहस्पति के पास है, फिर शनि, फिर अरुण, फिर वरुण के पास है, ठीक है। और आगे कुछ अगर दिया उसको भी देख लेते हैं हम लोग। तो इसमें नीचे आने पे दिया आकाश गंगा की बात की है। आकाश गंगा क्या होते हैं? ये आकाश में एक लाखों तारों का एक समूह होता है, आकाश में लाखों तारों का समूह होता है जो एक नदी की तरह दिखाई पड़ता है, इसलिए इसे आकाश की गंगा कहा जाता है, ठीक है। नदी की तरह दिखाई पड़ता है इसलिए इसे आकाश की गंगा कहा जाता है। और जब यही मतलब लाखों आकाश गंगाएं मिलती हैं तो वो क्या किसका निर्माण कर देती हैं? ब्रह्मांड की, ठीक है। तो ये इस पूरे universe की सबसे बड़ी इकाई क्या है? ब्रह्मांड है, ठीक है, ब्रह्मांड है। उसको एक चित्र के माध्यम से अगर हम देखें तो अगले इस पे दिया गया है, इसको मिटाते हैं पहले। तो देखेंगे कि ये हम हम हैं, ठीक है, और हमारा संबंध किससे? पृथ्वी से। और पृथ्वी का संबंध किससे है? सौरमंडल से, ठीक है। पृथ्वी का संबंध किससे है? सौरमंडल से। और सौरमंडल का संबंध किससे? आकाशगंगा से, ठीक है। और आकाशगंगा का संबंध किससे है? ब्रह्मांड से। मतलब ब्रह्मांड का संबंध इन सबसे है, ठीक है। ये सब मिलकर ब्रह्मांड के अंतर्गत आते हैं। तो इस प्रकार कक्षा छः की जो NCERT है उसको हम लोगों ने समराइज किया। पच्चीस छब्बीस मिनट का एक क्लास चली है और इसमें हमने सभी जितने भी पॉइंट थे उसको देख लिए। आगे की आगे की जो क्लास बनेगी वो दूसरा पार्ट होगा जिसमें अक्षांश से देशांतर होंगे। तो इस क्लास को अभी वाइंड अप करते हैं और अगले लेक्चर में हम पाठ दो के समरी को देखेंगे। जय हिंद, जय भारत।